हेलो और वेलकम बेक तो दुश्यानल एवरिवन साइंस एंट टेक रिपोर्ट के अगले एपिसोड में आप लोगों का स्वागत है तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक अल्ट्रा साउंड मसीन के बारे में हम लोग जानते हैं कि अल्ट्रा साउंड मसीन का यूज हम लोग बाड़ी की इंसाइड पार्ट को देखने के लिए करते हैं जैसे कि जब भी कोई प्रेमेंट महिला होती है तो अगर उसके बच्चे को अगर हम लोगों को देखना है तो हम लोग अल्ट्रा साउंड मसीन का यूज करते हैं अल्ट्रासाउंड मसीन में एक्च्छली क्या होता है इसमें polyelectric crystals मौजूद होते हैं जो हमारे बौडी में जोsolid parts होते हैं उसके image को वह process करके हमारे computer में वह थेज देता है और जो यह process होता है वह एक transducer के कारण होता है और transducer हम सभी जानते हैं कि transducer one energy form को another energy form में convert करता है लेकिन यह जो transducer होता है जो मतलब poly electric crystals के बना होता है वह काफी ज़्यादा महंगा होता है इसलिए जो हमारा Ultrasound Machine है वह काफी ज़्यादा महंगा होता है तो प्राइस को रिड्यूस करने के लिए कॉलंब्या के इंजिनियर्स ने यह ट्रांसड्यूसर को एक तीनी ड्रंप से रिप्लेश किया है जो की सेम उसी तरह वर्क करता है जो की ओली इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स वर्क करता है एक अल्ट्रासंड मसीन में और यह जो हमारा टीनी ड्रंप्स जो बनाया है इंजिनियर्स ने उसका प्राइस लगबग पड़ता है हम लोगों को हंट्रेड डॉलर के आसपास यह जो टीनी ट्रंसड्यूसर है उसका नाम दिया गया है पोली कम्ट्स मतलब कि इसका अगर फूल फॉर्म देखा जाए तो इसका फूल फॉर्म होता है पॉलीमर कैपसिटी माइक्रो मसीन अल्ट्रा साउंड ट्रंसड्यूसर मतलब कि यह जो है बहुत ही छोटा सा है और यह हमारे सरीर में कहीं भी फिट हो सकता है मतलब अगर आप चाहें तो आप इसे वियर कर सकते हैं मतलब पहन सकते हैं और इसको आप अपने साथ कहीं भी लिया सकते हैं और रही इसमें पावर की बात तो इसको आप पावर अपने सेलफोन से भी दे सकते हैं मतलब यह आप समझ सकते हैं कि यह कितनी कम पावर कंज्यूम करता है और इसते जो इमेज आता है उसको आप अपने कंप्यूटर पे अराम से देख सकते हैं तो आज के इ लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो आप इसे सब्सक्राइब करें और तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम गुड़नाइट जैहिंद गुड़नाइट